नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आपके साथ मैं हूं ममता तिवारी, स्पोर्ट्स न्यूज लेकर आपके बीच हाजिर हूं। चलिए बात कर लेते हैं ODI World Cup 2023 की, क्योंकि अभी तक इसमें कुल 16 मैच जो हैं वो खेले जा चुके हैं, जहां फैंस को कई मैच जो है वो रोमांचक देखने को मिले। इस दौरान भारतीय टीम का दबदबा काफी देखने को मिला था। टीम ने जिसमें मैच को खेला बहुत ही जोश के साथ खेला और उस मैच को जीता भी है। इस दौरान भारतीय टीम का दबदबा रहा और जिसके कारण टीम इंडिया भी काफी अच्छा प्रदर्शन कर रही है। टीम इंडिया आज अपना चौथा मुकाबला खेलेगी और ये बांग्लादेश के खिलाफ खेला जाएगा। तो आज इंडिया वर्सेस बांग्लादेश का मैच और सभी की नजरें इस मैच पर रहेंगी, क्योंकि इंडिया को ये मैच जीतना है और क्योंकि जिस तरीके से वो अभी तक जीत की हैट्रिक कायम करता आया है, उसी तरीके से उम्मीद है कि बांग्लादेश के खिलाफ ये मैच भी भारत ही जीतेगा। टीम इंडिया कप्तान Rohit Sharma और Jasprit Bumrah तीन, तीनों के पास नंबर वन बनने का मौका है। ऐसे में आज आपको बताते हैं कि 16 मैचों के बाद अंक तालिका का क्या हाल है, टॉप बल्लेबाज और गेंदबाजों की लिस्ट में किन खिलाड़ियों का नाम है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, क्योंकि 16 मैच के बाद अंक तालिका पर अगर नजर डालें तो न्यूजीलैंड और भारत ही सिर्फ ऐसी टीमें हैं जो अभी तक एक भी मैच नहीं हारी है और इन दोनों टीमों ने पूरी तरह से अपना दबदबा बनाया हुआ है। न्यूजीलैंड अंक तालिका में चार मैचों में आठ रनों अंकों के साथ पहले पायदान पर है, तो वहीं टीम इंडिया तीन मैचों में छह अंक के साथ दूसरे स्थान पर है। इसके अलावा साउथ अफ्रीका और पाकिस्तान तीन मैचों में दो जीते और एक हार के साथ तीन और चौथे नंबर पर, यानी कि तीसरे नंबर पर है साउथ अफ्रीका और चौथे नंबर पर इस वक्त पाकिस्तान है। न्यूजीलैंड और भारत और साउथ अफ्रीका के अलावा सभी टीमों का नेट रन रेट भी माइनस में है, लेकिन भारत के लिए काफी अच्छी कामयाबी है क्योंकि सेकंड नंबर पर है। अब बस फर्स्ट नंबर पर भारत को आना है। अब ऐसे में किन खिलाड़ियों का दबदबा रहा उनके बारे में भी आपको बता देती हूँ। तो सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में तो डेवोन पहले नंबर पर हैं। गेंदबाजी में मिचेल जो है वो सबसे ज्यादा विकेट झटके हैं। बल्लेबाजी में क्योंकि डेवोन जो है पहले नंबर पर है, फिर मोहम्मद रिजवान हैं और उसके बाद फिर क्विंटन डी कॉक हैं और भारत के Rohit Sharma इस मामले में तीन मैचों में 217 रन के साथ चौथे नंबर पर हैं। रोहित के पास आज होने वाले मैच में पहले नंबर पर आने का एक बड़ा मौका है।